नमस्कार, हर हर महादेव। आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। जुलाई महीने का आखिरी प्रदोष और आषाढ़ महीने का आखिरी प्रदोष कब है, जानिए इसकी पूजा तिथि, विधि और उपाय जिससे सुख समृद्धि और खुशहाली मिलेगी। जुलाई में गुरु प्रदोष व्रत 18 जुलाई के दिन रखा जाएगा। इस दिन गुरुवार होने की वजह से इसे गुरु प्रदोष व्रत कहेंगे। इस दौरान से पूजा का शुभ मुहूर्त वह हम आपको बताएंगे और कब से कब तक है। इस दिन भगवान शिव की पूजा करके विशेष कृपा पाने के लिए प्रदोष तिथि को हम व्रत भी रखते हैं। वैसे तो भगवान शिव की प्रसन्नता के लिए सबसे बड़ा दिन है सोमवार और महीनों में सबसे बड़ा महीना है सो श्रावण मास, और हर महीने दो प्रदोष आते हैं, दो शिवरात्रि भी आती हैं। तो प्रदोष व्रत पर प्रदोष काल में यदि हम भगवान शिव को कुछ विशेष चीज़ें अर्पित करते हैं तो हमें विशेष कृपा प्राप्त होती है। आइए जानने से पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो ज़रूर लाइक शेयर करें और भगवान शिव के भक्त चैनल ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करें। भगवान शिव की महान कृपा प्राप्त होगी। जुलाई महीना का पहला प्रदोष तो 3 जुलाई को था, जो आपने रखा ही होगा। दूसरा व्रत पड़ रहा 18 जुलाई को। इसका शुभ समय है रात को, जिस समय में आपको पूजा करनी है उसको जानिए, नोट करके रख लीजिए। शुभ, सबसे शुभ मुहूर्त वैसे तो सूर्यास्त से कुछ देर पहले और कोई और एक घंटे दो घंटे बाद तक पूजा की जाती है प्रदोष काल में, लेकिन इस बार का सबसे शुभ मुहूर्त है आठ बजकर रात को आठ बजकर चवालीस मिनट से रात को नौ बजकर तेईस मिनट तक। इस बीच में यदि आप अपनी किसी विशेष कामना के लिए भगवान शिव की पूजा प्रार्थना करेंगे तो आपकी वह कामना भगवान भोलेनाथ अवश्य पूरी करेंगे। ऐसा कहते हैं कि भगवान शिव की पूजा अर्चना करने से जीवन की सभी समस्याओं का निवारण तत्काल भोलेनाथ करते हैं, क्योंकि वह है आशुतोष। आशुतोष तुम औडरदानी, आरती हरहु दीन जन जानी। यह चौपाई अवश्य बोल देना अपने मन की कामना कहकर। और भगवान शिव का जिन लोगों के सिर पर हाथ होता, विशेष कृपा होती है, उस व्यक्ति के जीवन में सफलता के योग बनने लगते हैं और फिर कभी समस्याएं नहीं आती हैं और उसके सभी शत्रुओं का नाश हो जाता है, सभी बिगड़े काम बनने लगते हैं। ये व्रत स्त्री और पुरुष दोनों ही कर सकते हैं। इस व्रत के दौरान कुछ उपायों को करने से व्यक्ति की आर्थिक स्थिति में भी सुधार होता, क्योंकि कुबेर जो यक्षराज कुबेर हैं, खजांची है माता लक्ष्मी के, वह भगवान भोलेनाथ के सखा हैं, इसलिए आर्थिक स्थिति भी तुरंत सुधरने लगती है जो लोग भगवान शिव को प्रदोष काल में विशेष चीज़ें चढ़ाकर प्रसन्न करते हैं। आइए जानते हैं सबसे पहले पूजा विधि क्या है, उसके बाद हम आपको गुरु प्रदोष व्रत के कुछ विशेष उपाय बताएंगे। प्रदोष व्रत के दिन आप सूर्योदय से पहले स्नान कर लें। इसके बाद घर के पूजा स्थान पर चौकी लगाएं या पहले से ही वहाँ पर भगवान बैठे हो माता पार्वती शिव तो बहुत अच्छी बात, नहीं तो चौकी या पाटा बिछाएं, उस पर एक कपड़ा शुद्ध बिछा लें, सफ़ेद या फिर लाल रंग का। इसके बाद आप शिवलिंग है तो शिवलिंग पर शहद, घी और गंगा जल से अभिषेक करें, नहीं तो कहीं पास में भोलेनाथ का मंदिर हो तो वहाँ चले जाएं। फोटो तो उसके सामने सारी चीज़ें रखकर फिर मंदिर चले जाएं। फिर भगवान शिव का अभिषेक करें। पूजा के दौरान भगवान को आप श्वेतार्क जो सफ़ेद अकौआ होता है ना, उसके फूल चढ़ाएं, कनेर के फूल चढ़ाएं, बेल पत्र चढ़ाएं, भांग धतूरा है मिल जाए तो अवश्य चढ़ाएं, धतूरे के फूल भी चढ़ाएं और फल भी चढ़ाएं। फिर भगवान भोलेनाथ को कुछ भोग लगाएं, जो भी आप ले गए हों, जैसे मिश्री ले जा सकते हो, किशमिश ले जा सकते हो, या केले या कोई और ऋतु फल ले जा सकते हो। इससे आप भोग लगाएं। उसके बाद घी का दिया जलाकर आरती करें। और शिव चालीस शिव चालीसा का पाठ करना तो बेहद शुभ होता है। मंदिर में बैठकर शिव चालीसा का पाठ करेंगे तो एक हज़ार गुना फल आपको प्राप्त होगा। और उसके बाद आप भगवान की आरती करें। फिर आपने जो भोग लगाया वो आप भक्तों में बांट दें। गुरु प्रदोष के तीन विशेष उपाय अब हम आपको बता रहे हैं, जिनको करने से आपके घर में सुख समृद्धि बनी रहेगी, सफलता के हर कार्य में योग बनेंगे तथा हर प्रकार के डर से आप मुक्त हो जाएंगे। आइए जानते हैं कि गुरु प्रदोष पर तीन सबसे प्रमुख उपाय क्या करें और और हम आपको सबसे सिद्ध मंत्र भी बताएंगे जो सबसे छोटा है। बस थोड़ा सा और वीडियो देखते रहिए आखिरी तक। गुरु प्रदोष के दिन भगवान शिव को आप प्रदोष काल में, जो हमने प्रदोष काल बताया ना, शुरू में ही, उसे आप नोट करके रख लें, मैंने कहा था, नहीं तो मैं दोबारा अभी रिपीट कर देती हूँ। प्रदोष काल में ये आपको उपाय करना है। प्रदोष काल है रात को आठ बजकर चवालीस मिनट से नौ बजकर तेईस मिनट तक। तो प्रदोष काल में सबसे पहला उपाय आपको करना है कि दही में शहद मिलाएं, गंगा जल मिलाएं, घी मिलाएं, थोड़ा दूध डालें और भगवान शिव को इस पंचामृत से स्नान कराएं और उसके बाद शुद्ध जल से धोएं शिवलिंग को। फिर आप उस पर चंदन का बनाएं त्रिपुंड, और त्रिपुंड बनाने के बाद फिर आप उस पर चावल चढ़ाएं। भगवान शिव पर आप बेलपत्र चढ़ाएं शाम को भी फिर से, और आप प्रार्थना करें, अपनी मनोकामना बोलें, जिससे घर में और जीवन में सुख समृद्धि बनी रहती है। दूसरा उपाय है, प्रदोष व्रत के दिन दूध में थोड़ा सा केसर मिला लें। इसके बाद इसे आप केसर मिले हुए दूध को शिवलिंग पर चढ़ाएं, लेकिन ध्यान रखें दूध को कभी भी तांबे के लोटे में न ले जाएं, इसमें कसैला हो जाता है, इसलिए तांबे के लोटे में दूध ले जाना निषिद्ध है। दूध आप स्टील के लोटे में ले जाएं, पीतल के लोटे में ले जाएं या चांदी के लोटे में ले जाएं। दूध चढ़ाते समय ओम नमः शिवाय या फिर ओम होम जूम सह मंत्र का जाप करें या श्री शिवाय नमस्तुभ्यम लगातार बोलते रहें। मान्यता कि इससे सभी कार्यों में सफलता के योग बनते हैं, सभी बिगड़े हुए काम बनने लगते हैं, आपकी सभी समस्याएं दूर होंगी। लास्ट उपाय है शिव रुद्राष्टक स्तुति का पाठ करें। भगवान के मंदिर में बैठकर शिवलिंग के सामने, ये बेहद शुभ होता है। इसका पाठ करने से मन के सभी प्रकार के भय दूर होते हैं, व्यक्ति जीवन में सुखी रहता है, हर प्रकार की सुख समृद्धि मिलती है। ओम नमः शिवाय कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें।